नमस्कार दोस्तों, pk power solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप three phase की मोटर रिवाइंड करते हैं और आप चाहते हैं कि उसको बाइंडिंग करने के पास अपनी दुकान पर कैसे चेक करें, और जबकि आपकी दुकान पर three phase की लाइन नहीं आ रही होती है, तो दोस्तों आपके पास वन एच पी से लेकर पंद्रह एच पी तक जो भी मोटरें आती हैं तो आप उनको चेक कर सकते हो। किस तरीके से कर सकते हो दोस्तों, मैं वीडियो आपको सारी चीज़ बताऊँगा और बताऊँगा आपको किस तरीके से चेक करना है। तो दोस्तों चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्टार्टिंग कंडेंसर की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने दो कंडेंसर ले लिए हैं अस्सी सौ एम एफ डी के, और आप सौ एक सौ बीस भी ले सकते हैं और डेढ़ सौ दो सौ एम एफ डी भी ले सकते हैं। सबसे बढ़िया तरीका ये है दोस्तों, आपको पता ही नहीं है कि क-, कितने कंडेंसर लगाने हैं, तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, हमेशा उसको एक कंडेंसर से चेक करें। और दोस्तों सबसे, अ, तार लगाने के लिए आपको मैं सारी चीज़ बताऊंगा, बाकायदा डायग्राम बनाकर भी दिखाऊंगा three phase मोटर को किस तरीके से चेक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि आपको कंडेंसर एक से स्टार्टिंग करनी है, जब उससे मोटर उठ जाती है तो ठीक है, और अगर दोस्तों नहीं उठती है तो दूसरा लगाएं, और अगर दो लगाने के बाद भी नहीं उठती है तो तीन लगा कर देखें। और कंडेंसर भी दोस्तों दो प्रकार के होते हैं, एक स्टार्टिंग कंडेंसर होता है, एक रनिंग होता है। तो आप चाहो तो रनिंग कंडेंसर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन दोस्तों अगर आप 10 एचपी से ऊपर या साढ़े सात एच पी से ऊपर की मोटर अगर चेक कर रहे हो तो उसके लिए दोस्तों आपको स्टार्टिंग कंडेंसर ही इस्तेमाल करना है। एक एचपी से लेकर पाँच एचपी तक आप पचास एम एफ डी, छत्तीस एम एफ डी का कंडेंसर इस्तेमाल भी कर सकते हो। और दोस्तों इसमें चेक करते समय आपको ये ख्याल रखना है कि जो स्टार्टिंग कंडेंसर से अगर आप मोटर को चेक कर रहे हो तो वो कंडेंसर हटना चाहिए। आ, आ, चेक करने के, चेक करने के दौरान कंडेंसर अलग होना चाहिए, छिपाकर लगा के अलग हटाना है। और दोस्तों अगर आप रनिंग कंडेंसर से चेक करते हो तो वो लगा रह जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़े एम्पियर बढ़ जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों कनेक्शन आपको इसी तरीके से करना है। ये डेल्टा में मोटर है और ये दोस्तों टेन एच पी की मोटर है। इसमें मैंने बोर्ड में ओवरलोड लगा रखा है और जैसे ही इसकी क्षमता से ओवरलोड होगा तो ये ओवरलोड ऑन हो जाएगा, मतलब मेरे बोर्ड में लाइट में दिक्कत नहीं आएगी। तो ये देखिए दोस्तों मैं इसको लगा के चेक कर रहा हूँ, स्पीड इसमें नहीं बनी। तो इसके दो कारण हो सकते हैं, या तो दोस्तों मोटर गड़बड़ हो सकती है या फिर मुझे कंडेंसर और बढ़ाना है। दोस्तों पहली गलती मैंने इसमें ये की है, अब इसमें मैं प-, पचास एम एफ डी का कंडेंसर और लगाऊंगा। इसमें ये गलती की है कि जो मैंने स्टार्टिंग के जो कंडेंसर लगाए हैं उनको एक तार को मुझे हटाना चाहिए था, जो मैंने परमानेंट लगा रखा है। उससे क्या होगा दोस्तों, मोटर फूक भी सकती है। हाँ, हालांकि इतनी जल्दी नहीं फूकेगी, थोड़ा वक्त लगता है फूकने में, परंतु आप ऐसी गलती ना करें। अब मैं इसमें एक पचास कंडेंसर का, अ, पचास एम एफ डी का एक कंडेंसर और लगा रहा हूँ। दोस्तों वो स्टार्टिंग कंडेंसर है, ये रनिंग कंडेंसर है। और अगर आप रनिंग कंडेंसर न लगा के स्टार्टिंग लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन दोस्तों अब इसको चेक करते समय मुझे क्या करना है, बाकी के कनेक्शन वैसे ही रखने हैं।
एक लाइट वाला और एक लाइट कंडेंसर और, और जो दूसरा कंडेंसर के पॉइंट हैं, जो तीनों कंडेंसरों के सिरों को मिला के बना गया है, इसको दोस्तों मैं सिर्फ इसको ऑन करते समय छिपाऊंगा, यानी कि छिपाने के बाद मुझे हटा लेना है। और अगर दोस्तों इस तरीके से थोड़ी देर लगे रहने में तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर ज़्यादा देर लगा रहेगा तो मोटर आपकी धुआँ दे सकती है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं जो मोटर चेक कर रहा हूँ वो टेन एच पी की है और दोस्तों इसको मैं डेल्टा में चेक कर रहा हूँ। और दोस्तों हमेशा मोटर थ्री एच पी की अगर उसमें छः तार हैं तो डेल्टा में ही चेक करनी चाहिए, स्टार में नहीं। क्यों चेक करनी चाहिए दोस्तों वो भी मैं बताऊँगा। ये देखिए दोस्तों, मोटर ने आरपीएम पकड़ लिए और ये हमारी मोटर एकदम कंप्लीट है या हो चुकी है, कनेक्शन हमने इसके जेन्युइन किए हैं अच्छे तरीके से। दोस्तों अगर आपके पास three phase की मोटर आती है और उसमें अगर तीन तार होते हैं तो इसी तरीके से कनेक्शन करके आप चेक कर सकते हो, यानी तीन तार होते हैं उसमें एक दो पे सप्लाई और दो पे कंडेंसर। दोस्तों कंडेंसर लगाते समय क्या करना है आपको, अलग हटाने की कोशिश करनी है। ये देखिए दोस्तों मैं फिर लगा के चेक कर रहा हूँ, ये देखिए इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। ये अगर ये परमानेंट लगा रहेगा तो मोटर धुआँ दे सकती है और कंडेंसर भी फट सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर मोटर में छः तार हैं तो वो हमेशा डेल्टा में ही क्यों चेक की जाती है, वो भी मैं दोस्तों आपको बताता हूँ। चलिए वो डायग्राम से बताता हूँ किस तरीके से चेक की जाती है। दोस्तों अगर three phase वाली मोटर में तीन तार होते हैं तो आप उनको कैसे भी मतलब चेक कर सकते हैं। तीनों में सप्लाई देके एक दो में कंडेंसर लगाएं और दो में सप्लाई देके चेक कर सकते हैं। अगर दोस्तों अगर मोटर में छः तार हैं तो उसको दोस्तों आपको स्टार में चेक नहीं करना है, उसको डेल्टा में ही करना है। इसके पीछे का कारण ये है दोस्तों, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे इसमें मैं छः तार बना देता हूँ, ये एक आपके पास मोटर है ऐसे करके और उसमें छः तार हैं, एक दो और ये तीन चार पाँच छः। इसको जैसे दोस्तों ये होता है ए वन और ये होता है ए टू, सॉरी ये होता है ए वन और ये कर दिया हमने ए टू, ये हो गया बी वन और ये हो गया बी टू और ये हो गया सी वन और ये हो गया सी टू। तो दोस्तों इस तरीके से होगा। तो जैसे इसका सिरा ये है, अगर जैसे डेल्टा में ये हमने बीच में ऐसे करके पत्ती लगा दी तो ये शॉर्ट सर्किट होगा। जैसे दोस्तों ये ए वन ए टू कैसे निकाले जाते हैं, ये कॉयल है, इसको मान लिया हमने ए वन और इसको मान लिया हमने ए टू। तो दोस्तों क्या होगा, इस पर जब हम सप्लाई देंगे, ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया और बीच में हमने पत्ती लगा दी और इस पर सप्लाई दे दी तो ये शॉर्ट शॉर्ट सर्किट हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से गड़बड़ हो जाता है। अब आ, ये ए वन है और हम इसको बी टू कर देते हैं और बी वन के आगे ए टू कर देते हैं तो सी वन के आगे सी टू आएगा, तब भी दोस्तों दिक्कत आएगी इसमें। तो इसके लिए हमको क्या करना है दोस्तों, जब भी मोटर चेक करें तो डेल्टा में करें। इसके लिए इसके जो जेन्युइन कनेक्शन ऐसे होते हैं, ये ए वन ए वन के आगे बी टू, ये हो गया बी वन, बी वन के आगे सी टू, और ये हो गया सी वन, और सी वन के आगे ए टू। अब दोस्तों क्या होता है, बीच में हमने ये इसको शॉर्ट कर दिया तो क्या हुआ दोस्तों, ये एक फेस बन गया और ये दूसरा फेस बन गया, ये तीसरा फेस बन गया। जब इन पर सप्लाई जाएगी तो मोटर चलेगी। और दोस्तों हम जब इसको स्टार में चेक करते हैं तो जैसे भले ही ए टू बी टू ऐसे करके रख दें, इन तीनों को हम ऐसे करके शॉर्ट कर देंगे और इन पर सप्लाई दे देंगे इधर, तो ये मोटर स्टार में चल जाएगी लेकिन डेल्टा में नहीं चलेगी, तो दिक्कत आएगी। तो दोस्तों इसीलिए आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे हमने A one B one C one, अगर हम इसको तीनों को ऐसे करके इनको शॉर्ट कर देंगे और इन पर सप्लाई दे देंगे तो मोटर चलेगी। और दोस्तों हम इनको ऐसे करके शॉर्ट करके सप्लाई देंगे तब भी मोटर चलेगी। तो ये हमारे जेन्युइन कनेक्शन है। आप इस तरीके से दोस्तों हमेशा कोशिश करें डेल्टा में चेक करने की।